हेलो गाइस, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज की क्लास नंबर है हमारी तीन PicsArt पर। जैसे कि हमने पिछली दो क्लासों में सीखा कि हम कैसे आउटलाइन लगा सकते हैं और कैसे बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। आज की क्लास में हम सीखेंगे कि हम कपड़े के कलर कैसे चेंज कर सकते हैं अपनी स्किन को ख़राब किए बिना। चलें अपने PicsArt की तरफ बढ़ते हैं। ये हमारी क्लास नंबर है तीन। इसमें हम प्रॉपरली सीखेंगे कि हम कैसे कलर को चेंज कर सकते हैं और जो हमारे शूज़ हैं, हमारे स्किन की कोई भी ऐसी जगह है कि उस पर कलर अफेक्ट ना करे, बस कपड़ों पर ही कप अफेक्ट करे, आई मीन क्लोथ्स को। ठीक है, यहाँ से हम चलते हैं अपने टूल्स मेन्यू के अंदर। टूल्स मेन्यू के अंदर दोस्तों जाना है। यहाँ से हम आएंगे एडजस्ट के अंदर। बहुत ईजिली तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। ये PicsArt का नया अपडेट है, तो आप भी इस नए PicsArt को डाउनलोड करें तो आपके काम बहुत ही आसान होंगे दोस्तों। अभी ये ऑप्शन मिल चुके हैं हमें, ब्राइटनेस, कंट्रास्ट और क्लैरिटी। हम जाएंगे सबसे पहले हुई पर, क्योंकि हमने कलर चेंज करना है इसका। यहाँ से हम कलर कोई भी ले लेते हैं, जैसे कि ये कलर ले लेते हैं। इस कलर को सिलेक्ट करते ही हम चलते हैं रेजर टूल पर, यहाँ सबसे ऊपर। तो अभी वो हमसे पूछ रहे हैं <clears throat> कि आप किस चीज़ को कलर देना चाहते हैं और किस चीज़ों से कलर रिमूव करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि सिर्फ कपड़े पर हमारा कलर आए, बाकी सब चीज़ों से ये रिमूव हो जाए। तो यहाँ देखें क्लॉथ की ऑप्शन आपको नज़र आ रही है, यहाँ क्लॉथ के ऑप्शन को क्लिक करें। तो दोस्तों मेरे ख्याल से अभी इसने अफेक्ट नहीं किया। एक दफ़ा हम बैक जाएंगे, दोबारा से हम इसको थोड़ा सा छेड़ेंगे। इस कलर को सिलेक्ट किया, फिर रेजर टूल पे आए और दोबारा से हम क्लॉथ को क्लिक करेंगे। अभी ये चेक करें, आपके सामने रिज़ल्ट आ चुका है। ये देखिएगा मेरे फेस की, ये जो स्किन का फेस है, फेस को देखिए ज़रा गौर से। ये देखें जितना भी वो बाद का कलर था वो सारा गायब हो चुका है, जो ओरिजिनल कलर था फेस का वो वापस आ चुका है और सिर्फ इसने अफेक्ट किया है हमारे क्लॉथ पर। ठीक है, तो अभी हम इसे यहाँ से चेक लगा देंगे। चेक लगाने के बाद हमें अब इसे करना है ग्रे कलर। इस पैंट कोट को, सूट को हम करेंगे ग्रे कलर, और जो हमारे शूज़ों पे अप्लाई हुआ है ग्रीन कलर, ये भी रिमूव होने वाला है आपके सामने। सबसे पहले सबसे पहले हम चलते हैं सैचुरेशन पर। सैचुरेशन को फुल कम कर देते हैं। ये देखें आपके सामने रिज़ल्ट है, कैसे शूज़ भी अपनी ओरिजिनल कंडीशन में आ गए हैं और जो वॉच जहाँ कहीं भी इनके ये ऐसे कलर थे वो सारे गायब हो चुके हैं। और सैचुरेशन कम करने से ये देखें, ये इनके यहाँ जो कलर हैं वो भी इनके ब्लैक एंड वाइट हो चुके हैं, उनमें कोई भी फ़र्क नहीं आया, सिर्फ हमारे सूट बूट में फ़र्क आया है। हमारे स्किन का भी ओरिजिनल कलर है। हमने इसकी सैचुरेशन कम की। अब हम इसमें थोड़ी सी डिटेल डालेंगे। सबसे पहले हम क्लियरिटी पर आते हैं, यहाँ इसे थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, तकरीबन इतना सा। अब हम शेडो पे चलते हैं, शेडो को थोड़ा सा नीचे लेके आएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, आपके सामने ये पिक्चर रेडी हो चुकी है, बिना कोई देर किए, बिना नुकसान किए और देर किए आपकी पिक्चर कलर के साथ क्लियर है। ये देखें, पहला कलर ये था और बाद का कलर ये है। अब मैं ये तो डिसाइड नहीं कर सकता कि कौन सा कलर ज़्यादा अच्छा है, मुझे तो दोनों ही अच्छे लग रहे हैं दोस्तों। तो उसके बाद अब हम सीखेंगे एक चीज़ और। अभी ये मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैं इस पिक्चर को जूम करता हूँ, ये देखें, ये थोड़ा थोड़ा सा ना हमें कलर देखने को मिल रहा है महरून, जो इसका पहला जेन्युइन कलर था वो हमें देखने को मिल रहा है। अब हम इसे कैसे रिमूव करेंगे, इसका क्या तरीकाकार है, ये हम सीखेंगे अगली आने वाली क्लास में। तो थैंक यू दोस्त, अपना ख्याल रखिएगा। ट्राई करें, ट्राई करें, ट्राई करें और अच्छे एक photo Editor बन जाएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि मैं आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियोस बनाकर आप तक पहुंचा सकूं। Thank you.